श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। इस चैनल पर हम आपको गुरुजी पंडित प्रदीप मिश्रा जी के उपायों को वीडियो में करके दिखाते हैं ताकि वे आपको आसानी से समझ में आ सके। कई बार देखने को आता है जब हम कोई उपाय बताते हैं तो कई दर्शकों को वह समझ में नहीं आ पाता है क्योंकि वे पुराने दर्शक नहीं होते हैं। अभी अभी गुरुजी पंडित प्रदीप मिश्रा जी के बताए अनुसार शिव पूजा करने लगे हैं, तो इसलिए हम एक नई सीरीज शुरू कर रहे हैं जिसमें हम आपको जिसमें हम आपको शुरू से एक एक करके छोटी छोटी बातें बताएंगे। जैसे शिवलिंग में गणेश भगवान का स्थान कहाँ होता है, माता अशोक सुंदरी का स्थान कहाँ होता है, शिवलिंग पर जल कैसे चढ़ाएं, शिवलिंग पर दूध कैसे चढ़ाएं, शिवलिंग पर पुष्प कैसे अर्पित करें, सभी की जानकारी एक एक करके आपको दी जाएगी। इस प्रकार के वीडियो रोज सुबह आपको 9 बजे के पहले dharm ki baate यूट्यूब चैनल पर मिल जाएंगे, इसलिए आप सुबह का एक वीडियो जरूर देखें जिसमें छोटी छोटी बातों को आपको वीडियो में करके समझाया जाएगा। आज हम इस वीडियो में आपको शिवलिंग पर जल चढ़ाने का तरीका बता रहे हैं जो कि गुरुजी पंडित प्रदीप मिश्रा जी के अनुसार है। बैठकर या खड़े होकर कौन सी शिवलिंग में किस प्रकार से जल चढ़ाना चाहिए इसकी जानकारी का वीडियो कल सुबह आएगा। अभी आप जल चढ़ाने का तरीका देख लीजिए। शिवलिंग पर जल आपको सबसे पहले गणेश भगवान के स्थान पर अर्पित करना है। इसके बाद षडानन कार्तिकेय भगवान के स्थान पर जल अर्पित करना है। इसके बाद आपको माता अशोक सुंदरी के स्थान पर जल अर्पित करना है। इसके बाद आपको माता पार्वती के हस्त कमलों में मतलब शिवलिंग के कटी भाग पर जल अर्पित करना है। इसके बाद अगर ऊपर जलाधारी बंधी है तो उस पर जल अर्पित कर दीजिए। इसके बाद आपको शिवलिंग के ऊपर जल अर्पित कर देना है। कभी भी आधा लोटा जल अर्पित ना करें, पूरा लोटा जल अर्पित करें और, और कलश में जल ना छोड़ें, पूरा जल अर्पित कर दें। इसके बाद जलाधारी से नीचे आ रहे जल को प्राप्त कर लें। अगर घर में कोई रोगी है तो उसे जल का आचमन करवाएं, अन्यथा उस जल का छिड़काव अपने घर में कर दें। इस प्रकार से आप अपने घर में सुख समृद्धि ला सकते हैं और रोगों का नाश कर सकते हैं।